स्त्री या फिर नारी बोल सकते हैं, नारी देवी का रूप होती है, लेकिन इसी देवी के राइट टू प्रॉपर्टी के जब अपन बात कर रहे हैं तो वो आदमियों के बराबर नहीं था। था is the keyword here. तो गाइज आप इतना तो समझ गए होंगे कि Stridhan मतलब प्रॉपर्टी से रिलेटेड है। जब धन आ गया वर्ड तो ये तो कॉमन सेंस है कि प्रॉपर्टी से रिलेटेड ही होगा। लेकिन ये एग्जैक्टली होता क्या है? Stridhan वुमेन की वो प्रॉपर्टी होती है जिसके ऊपर उसका एब्सोल्यूट राइट होता है। तो मेन क्वेश्चन ये उठता है, क्या उसके पास दूसरी प्रॉपर्टी पे Stridhan के अलावा एब्सोल्यूट राइट नहीं होता? तो आंसर है नहीं होता था। Had limited rights over non stridhan property. Stridhan में क्या क्या इंक्लूड हो जाएगा? Stridhan में गिफ्ट और प्रेजेंट जो उसको मिले हैं वो इंक्लूड हो जाएंगे, भले ही वो पेरेंट्स से मिले हों, हस्बैंड से मिले हों, क्लोज रिलेशन से मिले हों, पेरेंट्स या हस्बैंड के शादी के टाइम पे मिले हों या दूसरे ओकेजन पे मिले हों। जो शुल्क, जो भी ये शुल्क का है, शुल्क एक तो मुझे प्रोनाउंसिएशन नहीं आता, ये, ये, ये जो भी ये सेरेमनीज हैं इसके अंदर जो गिफ्ट्स मिलते हैं जो शादी के टाइम पे होते हैं ना रीति रिवाज, उसमें जो मिला है वो भी Stridhan होगा। और उसके अलावा अगर उसने खुद मेहनत करके कुछ प्रॉपर्टी इकट्ठी करी है, पैसा इकट्ठा करा है, ज़मीन वगैरह, तो वो भी Stridhan में ही माना जाएगा। बाय एडवर्स पोजीशन से अगर प्रॉपर्टी आ रही है तो भी Stridhan माना जाएगा। एडवर्स पोजीशन क्या होता है कि आप बहुत टाइम तक एक ज़मीन पे रह रहे हो, बीस पच्चीस तीस साल हो गए आपको, तो फिर हर लॉ में अलग अलग, हर देश में एक अलग अलग लिमिट होती है कि इतने साल तक अगर आप पोजेशन रख रहे हो तो फिर आप ओनर ही मान लिए जाते हो। तो अगर उससे भी प्रॉपर्टी आई है तो भी वो उसके Stridhan में आएगा। बिक्वेस्ट, बिक्वेस्ट मतलब जो मरते हुए कोई देखे जाता है वो भी Stridhan में आएगा। मेंटेनेंस में जो उसको मिल रहा है, अगर पति पत्नी से कुछ मिल रहा है तो वो भी Stridhan में आएगा। उसकी सेविंग भी Stridhan में आएगी और वो परचेजेज जो लेती है अपने खुद से वो भी Stridhan में आएगा। ये Stridhan को अपन दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, एक है सौदिक्य और दूसरा है नॉन सौदिक्य। सौदिक्य है gifts of love and affection, जो गिफ्ट्स उसको मिलते हैं रिलेशन से, दोनों साइड, पेरेंट्स और इन लॉ दोनों साइड से जो भी रिलेशन से उसको गिफ्ट मिल रहे हैं वो सौदिक्य है। और नॉन सौदिक्य है हर दूसरे तरह का Stridhan, जैसे gift from stranger, property acquired by self exertion और मैकेनिकल आर्ट, मतलब खुद मेहनत करके प्रॉपर्टी इकट्ठी करी तो नॉन सौदिक्य में आएगा, होगा वो Stridhan ही। तो आपके दिमाग में सवाल उठ रहा होगा कि फिर क्या चीज़ Stridhan नहीं होती, क्योंकि सब कुछ ही Stridhan हो गया, सब कुछ ही Stridhan हो गया तो फिर नॉन Stridhan क्या है, Stridhan बताने का पॉइंट क्या है? तो नॉन Stridhan में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आती है। Non stridhan comprised what she inherited from a male और अ फीमेल रिलेशन और property received at the time of partition. ये जो उसको इनहेरिटेंस में मिल रहा है ना या पार्टीशन के टाइम में मिल रहा है, वो सारी प्रॉपर्टी पे वो लिमिटेड ओनर ही रहेगी, उसमें उसके राइट्स एब्सोल्यूट नहीं है, लिमिटेड है। पिछले वाले पेज पे अगर अपन जाएं तो यहाँ पे लिखा है बिक्वेस्ट, ऑफ बिक्वेस्ट, तो इनहेरिटेंस और बिक्वेस्ट में क्या अंतर है? यहाँ पे लिखा है कि जो इनहेरिट करेगी प्रॉपर्टी वो Stridhan में नहीं आएगी, लेकिन यहाँ पे लिखा है कि बिक्वेस्ट में जो उसको मिलेगा वो Stridhan में आएगा। तो पूरा पढ़ना सीखो। ऑफ बिक्वेस्ट फ्रॉम स्ट्रेंजर और रिलेशंस ऑफ मनी, मतलब या तो कोई अनजान आदमी से बिक्वेस्ट मिला हो, कोई अनजान आदमी मतलब जो फैमिली का नहीं है वो मरते मरते प्रॉपर्टी दे गया हो, या फिर रिलेशंस ऑफ मनी मतलब किसी को उधार दे रखा हो और वो मरते मरते कुछ प्रॉपर्टी उधार चुकाने के लिए दे गया हो, या और कोई बिजनेस रिलेशनशिप हो, तो वो वाली जो आ रही है बिक्वेस्ट वो Stridhan में ही होएगी क्योंकि वो उसकी खुद की है। लेकिन जो फैमिली से मिल रही है ना, भले ही मेल से मिल रही हो, फीमेल से मिल रही हो, या फिर पार्टीशन में जो उसको प्रॉपर्टी मिल रही है, वो Stridhan में नहीं आएगी, वो नॉन Stridhan होगा। क्या लिमिटेशन होगी उसके ऊपर? The limitation was with respect to the power over its disposal and the inability to transmit this estate to her own heirs. मतलब वो आगे अपने आयर्स को, मतलब जो उसके वारिस हैं उनको वो प्रॉपर्टी दे के जाए, उसमें लिमिटेशंस थी, और वो प्रॉपर्टी बेच पूछ दे उसमें लिमिटेशंस थी। वो उसको एंजॉय कर सकती है, यूज़ कर सकती है, उससे इनकम आती है, उसको यूज़ कर सकती है, लेकिन उस प्रॉपर्टी पे उसका पूरा एब्सोल्यूट हक नहीं होगा। लेकिन, लेकिन ये चेंज हो चुका है, ये अब नहीं एप्लीकेबल है। हिंदू सक्सेशन एक्ट ने ये चेंज कर दिया। अब इसकी भी थोड़ी हिस्ट्री जान लो। Hindu women's right to property act आया था 1937 में। ये वुमेन को एम्पावर करने के लिए बनाया गया था, लेकिन इसमें सिर्फ विडो को राइट्स दिए थे। इस एक्ट में लिखा था कि भैया अगर कोई आदमी मरेगा तो जब उसकी प्रॉपर्टी डिवॉल्व होएगी तो जो सन है उसका और जो विडो है उसकी, उन दोनों का इक्वल शेयर होगा। तो अब अच्छी बात है, अच्छा लॉ था 1937 के हिसाब से बहुत अच्छा था, लेकिन एक दिक्कत आ गई कि सिर्फ आदमी की जो प्रॉपर्टी डिवॉल्व होएगी ना मरने पे, उसी की बात करता था ये। वुमेन मरेगी तो उसकी प्रॉपर्टी कैसे डिवॉल्व होएगी उस पर बात नहीं करता था। और मेन प्रॉब्लम ही यही थी कि भैया इनहेरिट नहीं कर सकते उसके हायर्स उसकी प्रॉपर्टी को, तो वो तो सॉल्व हुई नहीं प्रॉब्लम, बस विडो को थोड़े इक्वल राइट्स दे दिए। तो अच्छा लॉ था लेकिन सब कुछ नहीं कवर किया, तो इसलिए अपन हिंदू सक्सेशन एक्ट लाए। बाकी सारे हिंदू कोड पूरा बना था, मैरिज एक्ट, अडॉप्शन वगैरह सब, उसके साथ ही सक्सेशन भी आया था, मतलब एक साल बाद, लेकिन आ गया था साथ में ही ऑलमोस्ट। इस एक्ट के सेक्शन 14 ने एब्सोल्यूट राइट दे दिया वुमेन को अपनी प्रॉपर्टी के ऊपर। इसलिए मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि इस चैप्टर में था, वो था बहुत कीवर्ड है, क्योंकि अब Stridhan का मतलब होगा कुछ रेलेवेंस मुझे तो नहीं दिखता। मतलब किसी को पता है कि Stridhan का क्या रेलेवेंस है other than this outdated concept, जो कि अब नहीं एप्लीकेबल होता, क्योंकि अब वुमेन की सारी प्रॉपर्टी उसकी प्रॉपर्टी होती है, तो Stridhan नॉन Stridhan में डिवाइड करने का कोई सेंस नहीं लगता मुझे। लेकिन अगर कोई सेंस है तो कमेंट में बताओ, कमेंट में बताओ, और कमेंट में जाते जाते सब्सक्राइब भी कर लेना, और डिस्क्रिप्शन में मेरा INSTAGRAM है YG Law का, वो भी देख लेना, और बाकी डिटेल्स भी हैं डिस्क्रिप्शन में, वो भी देख लेना, ठीक है। तो ये पूरा सीन था Stridhan का। अब Stridhan के बारे में क्रिमिनल लॉ में थोड़ा बहुत मेंशन है, वो अपन एक बार देख लेते हैं। Dowry और Stridhan के बीच में कंपैरिजन है। लोगों को लगता है कि सेम चीज़ है कि जो दहेज में मिलता है वही औरत का Stridhan होता है, लेकिन ऐसा नहीं है, फंडामेंटली अलग-अलग चीज़ें हैं। आप कंफ्यूज हो सकते हो थोड़ा, वो रीजनेबल है, लेकिन है अलग-अलग चीज़ें।
कंफ्यूजन का रीज़न यही है कि थोड़े सिमिलर सी डेफिनेशन है। Dowry क्या होती है? Dowry होती है जब लड़की वाले लड़के वालों को कुछ प्रॉपर्टी देते हैं शादी के टाइम पे, तो वो Dowry हो गई। लेकिन Stridhan भी तो यही हुआ, जो गिफ्ट मिलते हैं शादी में वो भी Stridhan में आते हैं। तो अंतर क्या है? अंतर है कि मिला कैसे, प्रॉपर्टी मिली कैसे लड़के वालों को। अगर उन्होंने डिमांड करी है, अनड्यू इन्फ्लुएंस लगाई है या कोअर्शन लगाया है कि तुम्हें बेटी को जला देंगे वरना पैसे दो हमको, तो वो Dowry होगी। अगर लड़की वाले अपनी इच्छा से गिफ्ट दे रहे हैं तो वो Stridhan होगा। जो वो गिफ्ट है वो Dowry नहीं होगी क्योंकि वो वॉलेंटरी दी गई है। तो अब जैसे मान लो आपका रिश्ता है, आप लड़के हो, आप लड़की वाले को जाके बोलते हो कि हम चाहते हैं कि आप लड़की के साथ हमें एक करोड़ रुपए, एक फ्लैट और एक होंडा सिविक हमको Stridhan में दो, तो यहाँ पे वो Stridhan नहीं होगा क्योंकि आपने डिमांड कर दी। डिमांड कर दोगे तो वो Dowry हो जाएगी, अनड्यू इन्फ्लुएंस लगा दोगे Dowry हो जाएगी, ज़बरदस्ती करोगे तो फिर Dowry हो जाएगी। अपनी इच्छा से आ रहा है वो आने दो, उसमें कुछ दिक्कत नहीं है, कुछ इलीगल नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट स्फीयर है क्रिमिनल लॉ में जहाँ Stridhan का मेंशन है, वो है domestic violence. Protection of women from domestic violence act 2005 का सेक्शन 3-4 इकोनॉमिक अब्यूज़ की बात करता है। बेसिकली कि आप अपनी बीवी से उसके सारे रिसोर्सेज ले लोगे, पैसा वैसा सब कुछ, ठीक है, कुछ भी इकोनॉमिक पावर उसको दे के नहीं रखोगे तो वो इकोनॉमिक अब्यूज़ होता है। तो इसमें Stridhan भी इंक्लूडेड है, आप उससे उसका Stridhan भी नहीं ले सकते। और तीसरी चीज़ है, क्या Stridhan का क्रिमिनल मिसअप्रोप्रिएशन हो सकता है, ब्रीच ऑफ ट्रस्ट हो सकता है Stridhan को लेके पति पत्नी के बीच में? एक वाइफ केस फाइल कर सकती है क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट और मिसअप्रोप्रिएशन का उसके Stridhan का अंडर सेक्शन 405 और 406। 405 तो ब्रीच ऑफ ट्रस्ट और 406 अपना ब्रीच ऑफ ट्रस्ट की पनिशमेंट। तो इसमें एक केस भी है, प्रतिभा रानी वर्सेस सूरज कुमार। इसमें क्या हुआ कि जो अपनी प्रतिभा रानी थी वो मतलब हैरास हो रही थी अपने इन लॉज में, कुछ दिक्कत हो रही थी उनको, तो वो घर वर छोड़ के अपने चली गई वापस मायके। तो वहाँ चली गई, वहाँ जाके उन्होंने बोला कि मेरे कपड़े, मेरी ज्वेलरी, मेरा सारा सामान मुझे भेजो यहाँ पे। तो उसके पति ने मना कर दिया, बोले हम तो नहीं भेज रहे, जा भाड़ में जा। तो उसने क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट और मिसअप्रोप्रिएशन का, उसके Stridhan का क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट और मिसअप्रोप्रिएशन का उसने केस फाइल कर दिया 405 406 के अंडर में इंडियन पिनल कोड के। हाई कोर्ट ने उसकी कंप्लेन क्वॉश कर दी। हाई कोर्ट ने बोला कि शादी के बाद जो प्रॉपर्टी होती है वो जॉइंट प्रॉपर्टी होती है, तो पति का भी उतना ही हक है, तो वो अपनी खुद की प्रॉपर्टी का ब्रीच ऑफ ट्रस्ट नहीं कर सकता। लेकिन फिर मामला सुप्रीम कोर्ट गया और सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि देखो सुनो, एक हिंदू मैरिड वुमेन एब्सोल्यूट ओनर होती है अपने Stridhan प्रॉपर्टी की, और वो उसके साथ, उस प्रॉपर्टी के साथ जो चाहे करे, और अगर वो उस प्रॉपर्टी को अपने पति की या अपने इन लॉज की कस्टडी में भी रखवा देती है, वो अगर अपने जेवरात जाके अपनी सासू माँ को भी दे देती है कि आप रखो, तो वो सासू माँ की प्रॉपर्टी नहीं हो जाती। सासू माँ वहाँ पे उस प्रॉपर्टी की ट्रस्टी है, तो वो ट्रस्टी की तरह एक्ट करे। अगर उसने वहाँ ट्रस्टी की तरह एक्ट नहीं करा और वो प्रॉपर्टी हथिया ली या बेच दिया, कुछ कर दिया, तो वो क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट होगा।
तो शायद यहाँ पे थोड़ा सा रेलेवेंस है Stridhan का। उसके अलावा मुझे तो कोई मतलब इतना रेलेवेंट लगा नहीं, लेकिन अपन ने कंप्लीट कर लिया, छोटा सा टॉपिक था, बढ़िया हो गया। मिलते हैं अगले वीडियो में। यहाँ पे Family Law की प्लेलिस्ट आएगी और यहाँ पे मेरे पेड कोर्सेज आएंगे और डिस्क्रिप्शन में INSTAGRAM का लिंक होएगा और बाकी लिंक्स होंगे, वो सब देख लेना और कमेंट जरूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye, tata, take care.